Everyone, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे सर के लिए औषधि, रामबाण इलाज सर के लिए, माइग्रेन के लिए, आँखों की कमज़ोरी के लिए बहुत अच्छा नुस्खा है ये, हम घर में बनाएंगे। तो ये मैंने गोला लिया है, एक गोला ले लेना है और फिर ये इसमें ये मिश्री भी डालेंगे। थोड़ी मिश्री चाहिए हमें मिलाने के लिए, खसखस ज़रूरी है बहुत। और ये दखनी मिर्च है, काली मिर्च जैसी होती है वैसी ही ये दखनी मिर्च लेंगे कुछ, और बादाम। मैंने इस ये इक्वली इस तरह से लिया है कि इसके अंदर फिल हो जाए, उसी के हिसाब से मैंने जितना आप नारियल लेंगे उसके हिसाब से ये सारी चीज़ें ले लेंगे। ये दूध चाहिए तो हम नारियल के अंदर एक स्लिट काटेंगे, छोटी करनी है फ्रेंड, ज़्यादा चौड़ी नहीं, ज़्यादा नहीं करना है क्योंकि फिर वो खुल सकती है, बीच में उसके दूध भर सकता है, क्योंकि हमें दूध में ही पकाना है। और इसे हमें अच्छे से चेक कर लेना है कि ये अंदर से ख़राब तो नहीं है, फंगस भी लगी रहती है। बादाम डालेंगे इसके अंदर, और कुछ बादाम जो हमने बादाम लिए थे वो सारे डाल देने हैं नारियल के अंदर इस तरीके से फिल कर देंगे इसको। फिर हम खसखस डालेंगे, जो हमने खसखस ली थी वो डालेंगे। चम्मच से भी डाल सकते हैं जो जिससे ये गिरे नहीं, तो आप इससे इसको फिल कर देंगे। मैंने इतनी ही खसखस ली है जो कि इसके अंदर आ जाए। अपने हिसाब से आप ले सकते हैं नारियल को देखकर कि कितना आपका गोला है, उसके हिसाब से आप अंदर भर सकते हैं। खसखस और इक्वल बादाम क्वांटिटी दोनों एक इक्वल ही रखनी है। फिर इसको बंद कर देंगे और अब हमें इसे दूध में पकाना है अच्छे से। तो हम इसको रखेंगे दूध के अंदर, जिससे इस तरह से रखना है हमें दूध इसके ऊपर, मतलब ये ढल के नहीं नारियल दूध के अंदर। तो देखिए गाइस, ये मैं फिर दूध डालूँगी साइडों से, इस तरीके से दूध डाल लिया है। और अब हमें इसे करीबन एक घंटा पकाना है सिम फ्लेम पर ही। अभी ये तो ढक दूँगी क्योंकि अभी इसमें टाइम लगेगा पकने में, तो इसे मैं ढक कर रख दूँगी।
तो गाइस ये मैंने ढक दिया और अपने गैस की सिम, फ्लेम भी सिम कर दी है। तो इसको देखते रहेंगे वरना दूध निकल के बाहर आ जाएगा। हम चेक करते रहेंगे। देखिए गाइस दूध में उबाल आ रहा है, तो हमें धीरे धीरे इसे पकाना है कुछ देर तक। तो देखिए गाइस ये हमारा नारियल और खसखस और बादाम जो है वो अंदर के वो भी पक चुके हैं इसके साथ साथ। तो ये हमारा दूध की क्वांटिटी भी कम हो गई है, करीबन एक घंटा हो गया है। तो हम निकाल लेते हैं नारियल को। तो इसको काटेंगे, बहुत सॉफ्ट हो गया, और एक जार में ले लेंगे और फिर इसमें मिश्री डालेंगे। और ये मैंने दखनी मिर्च ली थी, उसको ग्राइंड करेंगे जार के अंदर, मिक्सी से बारीक कर लेंगे। ये औषधि आप जार में भर के रख सकते हैं, इसको हमें एक चम्मच लेनी है। तो गाइस देखिए ये औषधि बन के तैयार हो चुकी है। इसको सुबह दूध से लेनी है एक चम्मच, बच्चों को आधा चम्मच दे सकते हैं। ये जो हमारा दूध बचा था गाइस, उसके लिए हम क्या करेंगे, उसमें क्या, ये गाढ़ा तो हो ही चुका है, इसमें हम चीनी डाल के इसकी रबड़ी बना लेंगे, क्योंकि ये बहुत पक चुका है। गोले के साथ में, नारियल के साथ में इतना पका है कि ये गाढ़ा हो गया है। बस थोड़ा सा हमें पकाना है और ये हमारी रबड़ी भी तैयार हो गई है। तो देखिए गाइस ये भी हमारे काम आएगी, बच्चों को बहुत पसंद आएगी, बड़े कोई भी खा सकता है जो मीठे का शौकीन है। तो ये हमारी इधर रबड़ी भी तैयार है। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी, please like share and subscribe करना ना भूलिए। Thank you.